आज की परिस्थितियों को देखते हुए अगर हम मानव जीवन के इतिहास को खंगालेंगे तो पाएंगे कि पहले मनुष्य और दूसरे प्राणी जो कुछ भी प्रकृति से लेते थे उसको बराबर मात्रा में वापस भी करते थे। लेकिन धीरे धीरे मनुष्य ने खुद को महत्व देते हुए वनों का दोहन शुरू किया, नदियों को रोककर ऊर्जा पैदा की, जिसके चलते दुनिया भर में हालात बेहद गंभीर हैं और अब वैश्विक आपदाएं हर देश के सर पर खतरा बनकर मंडराने लगी हैं, जिनमें कोरोना वायरस, टिड्डी टेरर और चक्रवाती तूफान जैसे कई खतरे शामिल हैं। ऐसे में इंसान के सामने पर्यावरण संरक्षण भी एक चुनौती बनी है और इसी के चलते इस बार पर्यावरण दिवस की थीम टाइम ऑफ नेचर रखी गई है, ताकि कुदरत के साथ हो रहे खिलवाड़ के प्रति इंसान अब तो जाग सके। इसी को लेकर पेश है हमारी खास रिपोर्ट। प्रकृति के प्रकोप से पैदा हुआ कोरोना वायरस पूरी मानव जाति पर कहर ढा रहा है। कोरोना महामारी से संक्रमित और मरने वालों के आंकड़े लगातार बढ़ते जा रहे हैं। चीन से फैले कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया को जकड़ लिया है। प्रकृति हमें इस महामारी और जलवायु संकट के जरिए एक संदेश दे रही है। एक के बाद एक कई हानिकारक चीजें करके हम लोग प्रकृति पर बहुत सारे दबाव डाल रहे थे। हमें पहले कई बार चेतावनी मिली थी कि अगर हम पृथ्वी और प्रकृति की देखभाल करने में असफल रहे तो इसका मतलब यही होगा कि हम खुद की देखभाल नहीं कर सके। अपनी आदतों के चलते ही मानव जाति हमेशा ही ऐसी बीमारियों का शिकार बनती आ रही है।
विश्व पर्यावरण दिवस के उपलक्ष्य में मैं ये कहना चाहती हूँ कि आज जो कोरोना का दौर चल रहा है और जैसे कोरोना पूरे विश्व स्तर में फैली है, ये भी एक प्राकृतिक असंतुलन का ही दुष्परिणाम है। तो अब ये जो समय आ गया है कि हम इसके बारे में, प्रकृति के बारे में सोचें, समझें और इसके लिए प्रयास करें। हमारे सारे के सारे प्रयास हैं वो इको सस्टेनेबल और इको फ्रेंडली होने चाहिए, ताकि इसका जो दोहन हम वर्षों से करते आ रहे थे वो आगे ना हो पाए और हमारी आने वाली पीढ़ियाँ हैं वो भी इसका एफिशिएंट यूटिलाइजेशन कर सकें।
देश में कोरोना और लॉकडाउन के बीच टिड्डियों ने धावा बोल दिया। राजस्थान और गुजरात में तो टिड्डियों की भारी मात्रा देखी गई, लेकिन पिछले ढाई दशक में पहली बार महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में भी इनका जबरदस्त प्रकोप रहा। जलवायु परिवर्तन ने मौसम के हालात को मौजूदा प्रकोप के लिए अनुकूल बनाने की अधिक संभावना पैदा कर दी। बदलते मौसम के साथ दो हज़ार अठारह में अरब प्रायद्वीप में आए दो तूफानों से हुई बारिश ने टिड्डियों के प्रजनन के लिए अनुकूल वातावरण बना दिया। यही कारण है कि टिड्डियां बहुसंख्यक में बदलकर राजस्थान सहित कई राज्यों में अपना आतंक बरपाए हुए हैं।
अभी हम जो टिड्डियों का हमला देख रहे हैं उसकी जड़ में भी जलवायु परिवर्तन ही है। दो हज़ार अठारह में अरब प्रायद्वीप में दो तूफान आए थे, उन तूफानों के साथ में वहाँ पे भारी वर्षा हुई। उस वर्षा के कारण वहाँ पे टिड्डियों के प्रजनन के लिए अनुकूल वातावरण बन गया और वो टिड्डियाँ फिर बढ़ती बढ़ती इस स्थिति में आ गई कि उन्होंने पिछले साल भी हमारे यहाँ अटैक किया था, अब भी अटैक किया है। और वो जो चक्रवात वहाँ आए वो जलवायु परिवर्तन के कारण आए, क्योंकि इस तरह के चक्रवात सऊदी अरब में पाँच या सात साल में एक बार आते हैं, जबकि अब एक साल में दो या तीन चक्रवात आ रहे हैं। तो ये जो परिवर्तन है, ये परिवर्तन भी हमने जो वातावरण में खराबा किया है उसी की ही then है। इसके साथ साथ में हमने जो कीटनाशकों का प्रयोग किया उसकी वजह से हमारे जो जलाशय है उसमें मेंढक, टोड और फ्रोग, इसकी दोनों किस्में हैं, वो लगभग लुप्तप्राय हो गई है।
सघन विकास की अविरल लालसा में फंसकर मनुष्य प्राकृतिक संसाधनों का मन मर्जी से विदोहन कर पारिस्थितिकी तंत्र के साथ खिलवाड़ कर रहा है, जिससे वर्तमान में संपूर्ण विश्व की प्रकृति में असंतुलन की स्थिति बन गई है। भूकंप, बाढ़, ज्वालामुखी विस्फोट, तूफानों में अनचाही घटनाओं में निरंतर बढ़ोतरी होती जा रही है। पिछले दिनों देश में आए अम्फान तूफान से करीब सौ लोगों की जानें गई, तो साथ ही करोड़ों रुपए का भारी नुकसान भी हुआ। तो तीन जून को महाराष्ट्र और गुजरात में निसर्ग चक्रवात से भी काफी नुकसान पहुंचा है।
बारंबारता या फ्रीक्वेंसी है वो बढ़ गई है। इसका कारण सिर्फ और सिर्फ जलवायु परिवर्तन है, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग के कारण हमारी जो समुद्री जल है उसकी सतह का तापमान बढ़ गया। जब समुद्र ज्यादा गर्म होते हैं तो पानी है वो ज्यादा तेजी से वाष्पीकृत होता है और जितना ज्यादा एटमॉस्फेयर में पानी जाएगा, हवा में वाष्प की, जल वाष्प की सांद्रता बढ़ेगी, उसी अनुपात में फिर बारिश ज्यादा होगी। तो ये जो लगातार चक्रवात आ रही है, ये इसका सीधा संबंध जलवायु परिवर्तन से है। और चक्रवात न केवल हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को तोड़ते हैं, जान माल की हानि पहुंचाते हैं, वरन ये जो हमारे पर्यावरण को संतुलित करने के जो प्रयास है उन प्रयासों को भी धक्का पहुंचाते हैं।
आज कोरोना ने सबको जोड़कर ये तो बता दिया कि प्रकृति जब दंड देती है तो सबको सम्मान देती है, बल्कि ये भी बता दिया कि आपदाओं से बचने के लिए एकमात्र विकल्प सामूहिक रूप से प्रकृति का संरक्षण है। इसके लिए जरूरी है कि जी डी पी के तर्ज पर ही पारिस्थितिक तंत्र के प्रति भी गंभीर रहे। कैमरा पर्सन सुनील शर्मा के साथ Surendra Bijarniya, A one T V, Jaipur.